श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशीफल चंदर राशी पर आधरित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिदी लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुण्ली में अश्टम भाव में गोचर करेंगे ये दिन आपके लिए कई मामलों में अच्छा सावित होगा और इस दिन आपके लिए कई मामलों में सतर्कता भी बरतनी पड़ेगी इस दिन को आपको अचानक से धनपाप्ती हो सकती है आपका रु वीदेश यात्रा से लाब होगा अगर आप वीदेश जाकर सेटल होना चाहते हैं तो इस दिन शुरूवात कर सकते हैं जो लोग आईस की एग्जाम देना चाहते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तेयारिया कर रहे हैं पढ़ाई से जुड़ी कोई नई में एनरजी की कमी भी रह सकती है अश्टम भाव में चंद्रमा की स्थिती पारिवारी कलकलेश बढ़ा रही है आपको इस दिन क्रोथ पर नियंतर नदकना जरूरी होगा तोल मोलकर बोलिएगा नहीं तो आपकी किसी से इस दिन लड़ाई हो सकती है घर परिवार में शांति बनाये रखने की कोशिश जरूर करें इस समय में यात्राय संबल कर करनी होगी यात्राओ में रुकावटे आने की संभावना है यात्राओ में चोट लगनी की भी संभावना है दोस्तो इस समय में यात्राय करते समय साउधानी बरतना बेहत जरूरी होगा अगर जरूरत ना तो मेहनत ज्यादा करनी होगी तब जाकर आपको फलकी प्रापती हो सकती है इस समय में अपने कारेक्षेतर में आपको धैरे रखना चाहिए इस समय में काम का बोजा भी आप पर ज्यादा रहेगा लेकिन धैरे रखोगे तो आपके लिए समय शुब रहेगा नहीं तो आप इ देशानिया भी इस समय में आ सकती है जिसकी वज़े से आप इस समय में मानसिक चिंताओं में घिरे रह सकती हो इस समय में अपनी चीजों का खास ख्याल आपको रखना होगा इस समय में कीमती चीजे गुम हो सकती है चीजों की चोरी होने की संभावना भी है इस समय में अग आप इस दिन negativity से घिरे रह सकते हो किसी भी काम में आपका पूरा मन नहीं लगेगा इसलिए उपाय जरूर करें इस दिन आपके लिए औरेंज रंका इस्तिमाल करना शुब रहेगा और नव अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है साथ ही इस दिन आप हरे रंकाय उ लाइची या हरे कपड़े का दान करते हो तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा नकारत्मक उर्जा समाप्त हो सकती है इससे आपका दिन शुब रहेगा कामों में सफलता मिलेगी और मन शान्त रहेगा इस दिन मंदिर में भगवान का दर्शन करने जरूर जाए और मंदिर राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गय है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो ह हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से ह अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते है ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपल जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पासकेंगे, क्यूंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, जिन लोगों को पता नहीं है, उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिडशेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करें दोस्तों मुख्यद्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग औ जो भगवान की मुर्तिया होती है, वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए, साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है, जो जमा करके रखे हुए होते हैं, तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए, जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर मे हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नही करें धन्यवाद